प्रणिवे सरमनिय दर्ष्यनम्मंदहा सरुचिराननाम्भुजं उजितं सुरनरोत्तमेर्मुदा धर्मनंदनमहं विचेंतये गुम अवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमहं श्री गुरुचरन कमलेभ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरी कुरुच्न महराजनी जै कथा साम्भडनारा बधाज भगतोंने खूब हेत थी जै स्री स्वामिनारायन श्री हरी चरित्रा मुरुच्सागर पूर पाचमू तरंग सोलुमू भगवान श्री हरी अधभूत वाद करे जै एक एक वाद जीवनमा लखी राखवा जिवी जै मोडा गाम्मा दरबार रणमल जीने त्या महराज बधारिया छे वेल्ली सवारे संतों ने बुलावी ने अती हेत थी वाद करे छे पात्र बिन की जे बात अम्रुत सो वीस सम होत बात करे तेही घात अही मुख स्वांत जल बीस होत अही मुख स्वांत जल बीस होत पात्र बिन की जे बात अम्रुत सो वीस सम होत शास्त्रों नी वातों समझवी एक घणिय घरी होई चे अमे रोज सास्त्रों वाचिये छे केतले अमरा अनुभू प्रमाने कहिये छे महा भारत पन कहे छे सुरुतियर बिभिन्ना स्मृतयोपि भिन्ना नेको मुनिर यस्य वचह प्रमाणम केतला सास्त्रों केतली वातों अमा तो फसाई जवाई दाद आटवाई जवाई यवू चे तो सुं करवू धर्मस्य तत्वं नितं गुहायां धर्मना मर्मने समझवो जब उंडी अंधारी गूफामा पड़ेलू रतन सोधू एना जवी अगरिवाच्चे महा भारत रस्तो बतालों महा जनो एन गतह सपन थाः कोई महा पूरुषनी आंगली पकड़ी लेवी एना पगले पगले चालवू एना वचने जीवन भरवू एना जवी कोई श्रेष्ठ वाद न थी एवीज एक सास्त्रनी रहस्य जवी वाद में काले कई हती सद्गुण केलवाज जईये तो सद्गुण नी साथे अभिमान आउसे एना थी बचवू ओखरूँछे तो सू करवू साधुनो समागम करिये समागमनी हज्जारो रिच्छे तो सू करवू तो स्रेष्ठ रस्तो एचे संत कहे त्यम करवू मान कर्म वचने करिने संतने सोपाई जवू आना जेवी बिजी कोई मोटी साधना न थी नंबर बे घणी बधी वादो जे जे सास्त्रमा पायानी वाद छे हवे तमनी बिजी कवू जो पात्र तानी वाद सास्त्रमा बव मोटी वाद आवे चे सिक्षापत्री मा पन महरा जे लख्यू कि आसुरी जीवने आ सिक्षापत्री आपवी नहीं अनन्तवार आपड़े सांभलिये छिये अम्रूत जेवी आपड़ी वाद होई पन सामेनू पात्र अयोग्य होई तो आपड़ी वाद जेर जेवी थाई अम्रूत सो विशसम होत एतलूज नहीं वाद करे तेही घात एवाद विकास न करे विनास करे एवाद थी सर्जन थाई विसर्जन थाई तो सूं करवो सामेनो मानस पात्र छेके नहीं इनी कसोटी सूँदा जा बोलो सीता चेत्राया क्या नहीं रावण ने जोईने तो तमें सूं करसो नहीं चेत्राओ स्रीजी महारज आगल कयो कप्टी मानस आगर तो आम्या पन छेत्राय जी ये खबर छे थोड़ा दिवस्पेल आईवो तो तमें सूं करसो आ वाद साची चे आपने सामेवळानी पात्रता जुवानीच चे पन आपना सास्त्रोमा गुप्त वाद लखी चे सागरमा पन वाद आवितियागर एटला माटे सामेवळा मानस नी पात्रता तपास्वा माटे चकास्वा माटे आपनी पात्रता जुईए दादा शामे वालाने अंग्रेजी आवडे छेक नथिया वड़ती जानुवा माते आपणने अपन अंग्रेजी बुलो आपने धगलाना धः होई और हामे वालाने इंट्रुई लेवा जहिए दा तो चाले एक क्लास मा अंग्रेजी ना टीचर हता दा था आँ बल जो यह चोक्राने अंग्रेजी शिखवाडता था अने बराबर एच छमये इंस्पेक्षन आयू एकले इंस्पेक्टर एने जोयू आउँ अंग्रेजी शिखवाडेची बुद्धी वगर नो शिखवक के स्पेलिंग लखेलो एन ए टी यू आर ए चोक्राओ बोलो आसू के वाई चोक्रा के खबर नी सर आ नटूरे सूचे नटूरेटले कुद्रत एन ए टी यू आर ए अंग्रेजी ना शिखवाडता था अधिकारी खीजाई गया बान छे आने नटूरे के वाई आन नेचर केवाई नेचर आटलू तने न थी आ वड़तु अधिकारी ये कयो के आ अंग्रेजी सिखवकने याथी रिजेक करो फायर करो कारण के आने लिद्ये चोक्रानू फूटूरे बगडे चे हमजाई तोज हमजाई इस वाद छे दादा आने लिद्ये चोक्राओनू U-T-O-R-E, रानो बाप थायो हतो, आमा कोण कोने सुधारे, कोण कोने चकाशी सके, बिज्ञानी पात्रता तो तम्हे उळखी सको, तमारी पात्रता होई तो, एतला माटे आपड़ा सास्त्रमा लग्यों, सुनू लग्यों जुओ, राइट थिंग, एट राइट ताइम, विद राइट पर्षन, हैस द राइट रिजर्ट, आ बोव मोटू फिलोसोफीनू सुत्र जे, एक नानु युँ केल्कुलेशन छे, एक मेथेमेटिक्स न्यों दाखलो छे, राइट थिंग, दादा, बियारन सारू होई, एट राइट टाइम, वावणी नो सारो समय होई, बराव, विद राइट पर्षन, अने खेडु थडो कुषण होई, अने दादाम जमिनमा नाखी दे, तो चार मैना नी मेनतमा आठ मैना लिला लिला लेर करे, खवर चेने, राइट थिंग, एट दे राइट टाइम, विद दे राइट पर्षन, हैस दे राइट रिजल्ट, अमा एक पण वस्तु, राइट नी जग्या रोंग था ही जाए, तो तमने राइट रिजल्ट ना मले, 2 प्लस 2 is equal to 4, आउ एक सिंपल मेथेमेटिक्स नो दाखलो छे, पड़ आतली बदी राइट वस्तु सोधवी केम, कि राइट समयी छे केम खबर पडे, राइट मानस छे केम खबर पडे, राइट ताइम छे केम खबर पडे, येना माटे आपडे राइट थावु पडे, सबरी रामने सोध्वान गई राम सामे चारी ने सबरी पासे आले केम सबरीनी लाइकात आसे वा थि सबरी लाइकात जिए रामने आवव लाइकात, सामेथ ने सी लाइकात ow थि Verb अध वरसनी नानी दिखली ने विश्वासlaughter विचारो, गुरु ना वचनमा विश्वासतो, सब्रिने पोतानी भक्तिमा विश्वासतो, पोतानी स्रध्धमा विश्वासतो, पोतानी गुरु निष्ठमा विश्वासतो, तो एसी वर्षियना प्रेम, स्रध्धा और भक्तिने वस्थाई, भगवान राम ने आवू पड़ एतला माटे लख्यो लायक गुरु होए तो चेलानू कल्यान थायाज आपड़ा सास्त्रों माँ फूसकल भार छे आने वाद साची छे खोटी न थी पन सद गुरु लायक होई पन चेलो तद्दन लायकात वगर नोई तो दादा थाई स्रीजी महराणिये जोडेरेनार निर्वीकलपाननू कल्यान थायू रोडानननू थायू केडी सकीनू थायू जोःत्रम्य बहु लाउम्बूल लेस छे भग्मान रामने मली रावणनु थयू, कुम्बकरणुनु थयू, अक्षय कुमारुनु थयू, इंद्रजीत नु थयू, बोलो, सुर्पनखानु थयू लायक गुरु मले, आसर जरूरी छे, शास्त्रमा लख्यू छे, लायक वात्तावरन मले, लायक एतले योग्या, अनुकूल, जिये तमारे गणु होईते बराबय, पण आपड़ा शास्त्रमा लख्यू, सांबल जो, कदाच सद गुरु लायक न होई, खोटा गुरु पकड़ लिदा होई, पाण सिष्यनी स्रद्धा जो साची होई ने, जो सिष्यनी स्रद्धा साची होई ने, तो एकाद दिवस भगवान, खोटा गुरु द्वारा पाण, येनी साची स्रद्धा छेने, तेने साचा रस्ते वाली जेशे, सवत्थी मोट्टम मोटो सद्गुण केलवा जेवो एछे बिज्ञानी लाइका तपासवी जोए, जानीवी जोए, जोवी जोए पड़ एना करता पेला सर्वत आपड़ा थी करवी जोए बस आपने पात्रता केटली, आपने केटला क्वालिफाइड थया छिये आपने केटला लायक थया छिये, आपने केटली योग्यता छिये, आपने केटला सक्सम छिये, आपने कईये छिये, देखाये छिये, एना करता वास्तविक्ता आपड़ामा केटली छिये तो दादा क्यारे कोई पन बाबत्मा प्रोब्लेम थाए नई समझानू आप भला तो जग भला वात तो तेवी अध्भूत महराजे करी छे ने साधू साधू भये साधू गुणन आये साधू भये साधू गुणन आये त्यालग तेहे भय रहाए त्यालग तेहे भय रहाए तेही करी साधू के गुण ही जेता एक एक नित सिखना तेता संतो साधू थया छता साधूना गुणन आवे कपड़ा पेरवाथी गुणन आवे जेहां सुधी गुणन आवे त्यां सुधी तेने भय छे कोनो भय छे मायानो भय कर्मनो भय कालनो भय एतला माटे साधूना गुण होई ते एक एक नित्य सिखता रहू जोईए वारमबार कथामा कवच वारमबार महनत करीने आपणे आपणी कुटेवोने काढ़वी जोई अने महा महनत करीने आपणी आपणा जीवनमा शारी तेव पाढ़वी जोई ખराब તેવી સુંઙ ઘણને બોલ બોલ કરવાને વગર કામનું બકપણી કરવાને તેવી गणा मानसोने आलता चालता खावानी तेव होई तेव नू तो एटलू लांबू लीस्ट छे केटलू करूँ बोलो रातना बेवाग्य हुदी टीवी जुवानी तेव होई पथारिम पड़ा-पड़ा मोबैल ने आतमालेन वापरवनी तेव होई तेव केटली गणवी महनत करीने खराब तेव आपनने देखाई एकाट तेव ने पकड़ी तार्गेट करी काढ़िये बाद बाकी करीये एना करता महत्वनू महा महनत करीने पड़ सारी तेव पाड़िये कई तेव आपना मंदिर मा घणा युवा नो उजो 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 आर्ति नो समय होई मंदिर मा आईवा होई सनिवार नो दिवस होई आर्ति जेवो समय पन एने मंदिर मा मंदिर मा आईवा होई तो पन घणा आर्ति मा नथी आवी सकता अने तेव केवाई कुटेव केवाई केवाई ने मोटी अपने दुख था हुजु एक आपने मंदिर मायवा पांच म मेनित ने आरति माशु सुण सेवा बगडी जसेन कदा सेवा ऊची थाई आरति ना दर्सन रया तो कैंछ नुक्सान थाई मंधिर मा ओवियन दे सन्तो ना सब्दसांबळाने कथामा बेठाने भगवान आरका दर्शन करियाने भगवान नि मूर्ती चरनार्विН थी मुखारविन सोय याद नरितो यह न रच्पडचिध मुखिट्क फासरी आ बधि कुटेव ओची येज घर मारू तो आ आर्ति मा केम देखाता नथी गिर्धारी ये हाध जोडी ने कई उक्के स्वामी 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 डीजा में देखाता नस्य अगाम्त नेमके मोटो भगत मोटो भगत पना चोखु काउचुना ताने समझाई तो सारू न समझाई तो राजीरेजे जे आरतिना दर्शन करवा मोटा देवताव आवे मोटा मुक्तो आवे मोटा इस्वर आवे घर नी सामे आ मंदिर अनि एमा साधु बेठावे नाविसरस आर्ति थती होई तो आतली पांच मिनिट आगू पाचु भेशने दोवानू काम काई महत्वनुची आउ काम रादा बोलो जोगी स्वामीनी जीवन गाथा एप उस्तकमा प्रसंग लग्योची जोगी स्वामीये पोतानी आखे अन्यकवार आवू अनुभवेलू जोगी स्वामी पांच वरस्नी उमरना हता भादरा गाम्मा हता गाम्मा मंदिर मा आर्ति थती त्यारे स्वामीये देवतावना दर्सन करेला आ वर्णन स्वामी गणिवार करता मधवपरी दाशजी स्वामीया प्रसंग लख्यो छे कुट्यो येकली बदी दादा केकली काडवी अमारा मैं होई गणिवार विच्चारू आ कथा गणिवारू साम्भलू पाचलती साम्भला पाची मने थाए आवाद जो अधूरी रही गए आवाद थोड़ी वधारे पड़ती केवाई गए आ सास्त्रोती बार गए वाद धगलो देखाई अमे पन सुधारो करता होये केवी सरस महारा जेवात कई कपडा पेरवाथी साधू न थवाए बोलता आवडी जाई बक्वास करता अड़ले वक्ता न थवाई जवाई साधू भये साधू गुण न रहाए आलग तेहे भय रहाए गुण नहीं आवे तो भय छे पैसावसे बिजाबदावसे तो ये भय छे गुण एक एवी वस्तू चे जिवन में आवे ने बद्धा भय निकली जाई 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 निर्भय थाई जाई तेही कर साधू के गुण ही जेता एतला माटे साधू ये संतो ना जेजे गुण होईनू लिस्ट करवू जोई एक एक नीत सिखना तेता एक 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 सदगुणो सिखवा जोई ए केडवा जोई बिन सिखे गुण आतन कब हूँ बिन सिखे गुण आतन कब हूँ सोबर ससंग रहे वे जब हूँ सो वर्ष साथे रहे तोपन सुख्याविना सारा सदगुन आउता शिखू एतले मेनत करेया वगर सारा सदगुना आउता भरत अधभूत के आख्यान जेह बार बार विचाहरन आतेह साधु ये जडभरत ये अधभूत अधभूत आरंवार विचारता रहो जुए आखी पुरुथ्विनो चक्रवर्ती समराट समरुद्धी वैभव विलास पुत्र परिवार बद्धु छोडिने जंगलमा जाय आवो मोटो त्याग भगवान नो दिकरो अटलु मोटु ग्नान अन्य हरणमा बंधाई जाय विचारो गुरुजी द्रश्टान तापे दर्यो तरी जायी दादा दर्यो तरी जायी नई खाबोच्यामा डुमी जायी आतारत दकी आउथहें के लोपन जोाममा चाती मार्याट्र ज़ाइस मे versteckोलमा न्य 1805 00ao सावधान न रहे तो केवी अधभुत गुरुजी ये वात करी समुद्र तरी जाए गाफलाई जो जीवन मावी गई ने अभिमान जो जीवन मावी गई ने खाबोच्य अमा डूबी जाए अभिमान का आसक्तिया बे सत दुर्गुण येवा छे के मांस नेखाबोच्या अमा ढूबाडी दे भरग जी आसक्तिय करेने डूबया जीवा खाचर अलया खाचर अभिमान ये करेने डूबया बाकर समुद्र तरी गया था अलया खाचर सो जनमना नेष्ठिक ब्रमचारी सो जनमथी ब्रमचारी ये पालदार पन क्या डुब्या? मानमा डुब्या. खाबोच्युज के वाइन दादा मान तो. दर्यो तरी गया अभिमानने लिदे खाबोच्या मा डुब्या. संतो ए सावधान देवु. विचार करीने जीवने ते रूपय करी देवु. कारण के भरज्जिना गुणो परम अनुपम छे. तेवा अनुपम गुणने जयारे आपने ग्रहन करीये, त्यारे तेवा गुण आपना रदैमा आवे छे. सुकदेवुजी, संकादिको अने नारद, ए बध्धा संतो मा जे गुण अथिक रहिया होई, तेने मनमा प्रेम लावी ने सिखवा. आवा मोटा सत्पूरुश्यना जीवनने वाचवा. गणीवार काउचु, जीवन थी जीवन घणाई छे. जीवन थी जीवन घणाई छे. संतो ये महरादना संकालीने संतोना, अत्यारना संतोना, पुझ्जीपाद गुरुदेव होई, आपणा बिजा शंतो छे, ब्रम्सौर्व स्वामिनू जीवन, आपणा महन स्वामि नान स्वामीनु जीवन, जोवू, जानूने विचारवू, तो साधुनु जीवन घड़ाई, हरी भक्तोए सारा हरी भक्तोना जीवन वाचवा, सांबलवा अने जोवा, तो एनु जीवन घड़ाई, स्त्री भक्तोए स्त्रियोना जीवन वाचवा, अथवा सांबलवा, जीवन खड़ाई आ कॉम्पीटर होईन दादा इने अपडेट करवो पड़े वर्षे बेवर्षे जो नग करो तो आ सिस्टम जुनी थाई जाए आ सिस्टम नक्कारी थाई चाले नहीं यह थाई आपने जो आ लायू कथामा सोफ्ट्वेर ने बधिवस्तु 6 मैने 8 मैने अप उपडेट थाई चे दरोज एकले आग दुनिया पकी ए धर्मण अपडेट ना थयो दादा एकले धर्मनो विनास तर्योगो नो भीनास थयो यह थăm debt अपडेट केयो एमने त्याकोचसामाटे केयो एमने देखानू कल युगना जीवोने भगवानना मार्गे वालवा माटे आवा आनंद उत्सवो करवा पड़ से सागर मावात आवी हती रामानंद स्वामी अती धीर ने गंभीर हता रामानंद स्वामी नी प्रकृती एवी हती के स्वामी अती से गंभीर रेता कोई ने बेटता पन नहीं पन स्रीजी महा महाराजी જोयू का सत्संग मा रसिक्ता आसे तोज लोकोने भग्वान मा प्रेम थसे एकले रामानंद सवमिनी रूचीए नोती पन स्रिजी महाराजी तेम छता आ सत्संग मा रसिक्ता एकले क्रशिक उत्सव शमया विगेरीनी परंपरा सरू करी केहवा ये मागुँछु, श्रीजी महाराजे धर्मने अपडेट करो, सुखेरो, अपग्रेड करियो, येम आपणा जीवन ने पन आपणे अपडेट करवो जुए, आपणा पुज्य दादा गुरुजी नी एक भाद तमे जानो छु, गुरुजी नाना हता, बहु नानी उम साधू थया, सहज छे, एक सदगुरु पोताना सिश्चेनु केविरिते घडतर करे, तो दादा गुरुजी ये, गुरुजी नु घडतर गणी रिते करियो, येमानी एक वाद, सवारे, वडतालमा, अरिकृष्ण महाराजनी आर्ती करिने गुरुजी आवे, रुम्मा सारे, अरिकृष्ण महाराजनी मुर्ती आपी दे, रुम्ने बार्ती तालु मारी दे, अवे, साधे ज्यारे संगार आरती थाई, संध्या आरती थाई, त्यारे दर्वाजो खलुआनू, अक्खो दिवस मुरुती सामे अखंड द्रष्टी थी जोया करवू, मुरुती ने केऊ घडतर? गुरुजी नाना हता, वर्तलनों आसन हमना सुधी हतु, अमे दर्षन के रहमना पड़ी गयू, त्या नवा मकानों बनी गया, पन त्या बीजा माल एक पाली हती दादा, बीजो माल अने पाली, ए बीजा माल नी पाली उपर आखी राद गुरुजी ने सुव बाजाई ने एक पड़के सवार्थवी जोई है, डेहनू घडतर आपड़ु शरीर पण येवु कसायलू होई, आपड़ु शरीर येवु सरस्मजानू तयार थयो कि शरीर पण भगवान नी भक्तिमा बाधारूपन बने, शरीर नो उनमाद, शरीर नो प्रमाद, शरीर न कुम्भार छेने, एक आथे माटलाने टपला मारे, और विज्वाथ अंदर राखे, उपर्थी कठोरता, अंतर्थी कमडता, आपणे घणिवार वाद सांबली छे, गुरुजी नाना हता उपफास घरो लागे, एकादसीन उपफास करावे, दादा गुरुजी येम कहे रा बशली रातरे बे वागे जगाडे, पची रातरे रतरे प्र त्रन वागे जगाडे, दादा गुरुती गुरुजी ने टकोर करे जूओ, तमे केता दा उपफास अगरो च गरोचाय तंधे गयो ने, चार वागी घा खबर पडि, पाच वागी गया, गुरुजी येम कहे मन एक उप्वास घरोलाग तो डादा गुरुझे एवू सरस घड़तर करू प्रेमती धिमे-धिमे किया जी एक वरस बे वरस ना धारणापारणा त्रोन वरस ना धारणापारणा करवा होई तो रमता रमता करूच्यों विचारू केवू घड़तर दाद ए सदगुरु ने पन वंदन करवानू मन थ यौ पुझेपाद गुरुदेव ने पन वंदन करवानू मन थाय आ पने आपडे आपड़ा जीवन ने थुडू कडिये किम्मत घडतर नी बउँ मोटी छे ताग स Rich herd लाकडी निचे नाली केवुके बनावो डब्बी बनावो तेना बस्व रूपया थाई यह माथी जा घडियालनी नानिनाई चाकी बनावो चावी बनावो तो बेहजार रूपया थाई बे रूपिया नो लोखन नो टुकडो प्रिनी किम्मद 20 रूपिया पण थाई, 20 रूपिया पण थाई, 2000 पण थाई, जेवु यनू गडतर, यहम आ लोखन नो टुकडो बद्धानो यववन यवचे, आ लोखन नो टुकडो शिती जल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम शरीरा, बद्धानो शरीर माटिना पिंडा थी बनेलू, पंडेने जेणे जेवु गडियू ने येवी यनी किम्मत थाई, थोडु गडिये आपडे हाँ, केवी सरस महराज वाद करेची, संतो ने कहेचे, आ वाद बद्धा संतो ने अने बद्धा भक्तो ने भगव अन्शयाम दादा पन भखव दादा और भखव दादा पन भगवी रहता हमने स्法ोमिय याद क्या रहिएच, दाला एजक उ illuminे स्काूछ आपड़ा, इंसरी मांट्म निल्कर्ण स्वामिय कथा चालू करी आ बद्धी वात मों सचोट मंतव याइपू दादाए बोलो आ उम्मरे तमारी याद सकती केवी से दादा केम तमें घडतर केरू तमारा मगजने केलिगू एतलेद ने एतलेद ने केवी जू कही वह विचारतों थाई देओ कि हवारे गंम्यत्य शिमख्ण आविजयें दादा करम तयार थाई चैतलीट वज़ी ताबड़ तो कि अदा बद्धु सक्य जे मन새 Qatar अमुक शेर साहीर पकूल बाचु कर क्या होने पहुँ कमें मन्जील मिले या न मिले यह तो मुफदर की बात है मन्जील मिले या न मिले यह तो मुकदर की बात है हम कोशिस ही ना करे यह तो गलत बात है गणी वार आपने मेनतत नथी करता है आपने मन्थी नपुन्शक बनी गया हो यह ची मन्थी आपने एकदम नमाला बनी गया है, मार्थी नह थाई, अरे सू नह थाई, मेनत तो करो, ट्राई तो करो, आपना घणा बधा भगतों केता हाता, त्यारे लगभग भगतों कथा याद रागे, अने बद्धा भगतों केवुचिया, सागर ग्रंत, आओ अध्भूत ग्र आ अम्रूत छे, पिवा जेवुझे, याद करवा जेवुझे, मन्जील उनको मिलती है, जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता सहेव, उडान होसलों से होती है, एक उत्सा, एक होसलों आपड़ा जीवन मा होऊ जोई, भगवानने राजी करवान। आपनने तांचे बंगला बनावाना, आपनने तांचे सारा सारा वहिबव विलास विक्सावाना, आपनने तांचे आ जगतना काम करवाना, पर थोड़ू तांद राखे महरादने राजी करवा छे, अक्सरधामना नादी मुक्त जेवात बनव आने आ देहेकरिन महारागनी मुर्तिनु महासुक लेवुँ छे आउ तान थाई छे क्या रहे आ एक आदसिये दून अती गणी बधी सेवा हती एटले आपने लगभगा में संतोय पन फराड करके बहुत धून होई बहुत ओचा संतोय एटली बधी सेवा हती आपने भाव थाई के ना थाई करी सकाई जमा उत्सा छे जमा होसलो छे जने तान छे करी सके छे थाई सके छें दादा मंजिल मिले या न मिले यह मुकदर की बात है हम कोशिस ही ना करे यह तो गलत बात है मेनत करवी जोई आपने पच्छी हा बद्धी वस्तू बद्धू मेनत थी नथी मलतू हूँ पन जानूच बद्धा सास्त्रों पन कहे चे मेनत करी हसे ने तो ठाकोर जी आपड़ी मेनत सामू भगवान जोशे दादा एक जंगल मा आग लागी मोटू जंगल आग एटली खतरनाख अने एमा एक चकली एक जाड़वा उपर बेठीती एने आग जोई बाजू मा मोटू सरोवर एमा जाई चाच मा पाणी भरे फू करी तो जंगल मा पाणी नाखे चकली और जंगल थारवा मेनत करे आखो दीवस चकली आग काम करे पाणी भरवानू फू करी नाखवानू रात पड़ी गई रात रेपेलो घुवड बार नी किलो एने जोई खी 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 हसवा लाग्यो अरे गांडी तारा पानी थी आग के बुझवानी बुझवान सुम मंडी चो मरी जेश मुकी दे आधन्दो कोणे किदू आवू गुवड ए कईू चकली ने किदू अरे गांडी आधन्दो बंदकर आनात कसु वळवान न थी तूस्वाने ठारवानी आईवी मोटी त्यारे पेली चकली किदू गुवड चानो मनो बेश मने पन खबर छ कि मारा आतलाईवा पानी थी आतली मोटी आग न बुजाई पन सांभळ गुवड सांभळ कान खोली ने कि जारे आगनो इतिहास लखा से आग क्यारे कोलवा से त्यारे हम केवा से कि जंगल मा एक चकली हती और चकली ये पन आगने ठारवा मेनत करी हती इतिहास मा नाम ये इसलु तो लखासे और ज्यारे गद्दारों यादी थसे ने त्यारे केवा से की जंगल मा इजंगल ना जाड मारे नरू गुवड हतू थू मेनत तो नो तू करतू पंड कोई करतू तो ने है पाण आपणे नक्की करवानों चे का आपणी यादी गुवड ने जहम राकवी चेक पसे मंजील मिले या न मिले ये तो मुकदर की बात है हम कोशिस ही ना करे ये गलत बात है केवी सरस महराज बात करे चे संतो पोता नो जे वर्ण होई जे वो अभ्यास होई तेने अनुरू तत प आयकात जोईने मेनत करवी घणी वारवे गाता आवड तुने पंची गावानों सिखवा जाए तो कुम्भार भेगा थाई जै दादा वगर सिख्ये गुणों आउता नथी गुणु विनानों साधू मात्र नाम थी साधू कहवाई जे नाम मात्र थी साधू होई तेने ब्रह्मरूप करी देवाचे तमने बधाने मारे ब्रह्मरूप करी देवाचे केतली वार आवात आवी केतली वार स्रीजी महारत नु एकज मीशनातू आपनने केवा करवाचे ब्रह्मरूप अगल वात आवी गई ब्रह्म थाईने मान अपमान क्यारे अडे नहीं ब्रह्मर आपने वाते वाते फुलाईजिये थोड़ी वाते पाछा करमाईजिये आत्मामा मायानो भाग भली गयो छे जेम सोनामा बिजिधातु मली जाई तो सोनानी किम्मत घटी जाई ठबर चेन लगभग सोनामा 10 तका 20 तका 30 तका 40 तका साइंस सित्त्य तका सुधी बढ़ी जाईचे अरे सोनामा पेला भेलचेल अवे तो बद्धामा भेलचेल थवा मड़ी आमना तो में साइमबलू चोखा प्लास्टीक नाई तो ठीक छे घणा जुनिवात थे गई इंडियामा तो मरी मसाला जेवी वस्तू मरी मसाला सर्षवना दाना पचिसुक्यवाए अपने जीरानो पावडर केटलू मोटू को भांड पकड़ायु दादा अ बद्धी वस्तू केमिकल थी पावडर थी बनावमा अवती थी बोलो जीरूप मरी नो पावडर जीरानो पावडर सरकारे केटलू मोटू सज्जियंत्रपलू कोरोड अब जो रूपयामा वेचा आतो तो साराम सारा ब्रांडनी वस्तू अवे ये वस्तू क्यारे को तमारा जे ओ भग्त प्रेम थी लियाए वन संतन रुषे पछी संतने कैंसर ना थाए दादा कल युग मा बचून बोव घुरू छे चारे बाजू पाप चाले चारे बाजू को कई दिशामा तम्य अटकाओ एतला माटे महराज कहे छे एवी जुरीतिये जेमा कल युग मा मायानो चारे बाजू प्रवेश्थे गयो छे एवी रितिये आत्मा मा मायानों भाग भड़ी गयोचे तेने मारे एकदम अलग पाड़ी देवोचे तमारे बधाय खबरदार रहवू पड़ से नहीं तो अमारी साथे तमारों पग नहीं टके मा इक भाग मिले हे एका तासे जुदे करने छेका खबरदार अब रूरे ना तुमारे नहीं तो पावन टिक नेवारे अवे अधुगूत महाराज बाद करेची सत्संग में अब आये हे जेते संत हरी जन बायू तेते सब हे मुक्त अनादी एहे सोभाव अब भूल गये ते हे आ सत्संग में अत्यारे जे कोई संग तो छे हरी भक्तो छे स्त्री भक्तो छे आ बधा अनादी मुक्तो छे पान सत्संग में अब आये हे जेते संत हरी जन बायू जेते आकड़ी बद्धा याद कर जो हां आमा महिमा पन छे अने उपदेश पन छे सब हे मुक्त अनादी एही सोभाव अब भूल गये ते ही बधा अनादी मुक्तो छे पन अत्यारे एह दिव्यभाव भूली गया छे केटली मुटी खोट पड़ी एक मनमा चालीस सेर नी खोट दादा एकली केटली खोट केवाई एक मनमा चालीस सेर नी खोट एकली खोट केवाई आसीद भगत तो र्यूहूं दादा, 20 किलो नो मन खोट केटली, 20 किलो नी, तो कमाणी सु करी, सो माथी सो गया तो रया केटला, जीरो, खातले मोटी खोट, कई खोट, आ अनादी मुख तो अचे बदा, सोभावब भुलगये तेही ये भुलाई गयो छे आपने, ये गनान आपनु ढकाई गयो छे, माया ना अगनान थी, आपना अहंकार थी, आउगुणोंने लिधे ये गनान जागरूत करवानुचे, अकथा असांबली ने, साधना करी ने, धर्मनियम पाली ने, आपना अंतरन गनान नो प्रकास पतरा से, केवी सरस महाराज वात करे जो, जे दिवस्थी सहु सत्षंग मा आविया छे, ते दिवस्थी गनान, ध्यान, धारणा अने समाधिनी चर्चा थाई छे, बिजी कोई वात्षंग मा थती नथी, जेनारदय मा प्रथम महारा स्वरूपनी द्रडत थाई होई, तेना प्रभाव थीज, तेने आत्म स्वरूपनो सर्वोच प्रकास थाई छे, सूर्य उदय भय बिन, तम न टरे कब नेन हुसे, सर्म करे कोटी दिन, मम गनान बिन न गनान होता, सूर्य थया सिवाई, आखनू अंधरू टलतू न थी, बस तेवी जरिते मारा स न गनान विना, आत्म स्वरूपनो गनान थतू न थी, बखलेने करोडो दिवसुदी, अन्य साधना मा श्रम करतो रे Holly, मारी मूरति मा, औने मारा वच्चन मा, कोई न्युनाधिग भाव राखू नहीं, मूरति मा, औने वच्चन मा, न्युनाधिग भाव राखू नहीं, आउ मनमा समझी राखवु औने त्यने अनुसारे द्रड वर्तन राखवु। महराजे एवी जबरीने जोर्दार वातों करीछे दादा केटलू वाचु हैं। कुतावल करसु थोड़ु समझे पन मजबूत समझे बराबरने। अठ्याविस चोपाई सुधिनी कर्ट कथा याँ पुरीथाई छे। बधा भग्तने मारी विननती। सनिवारे तमें मन्तव्य सारू तयर करीने आउजो। आ बाकीनी कथा आपड़े सनिवारना दिविशे सांबली सु। सत संग में अब आये हे जेते संत हरीजन बायू जेते सबहे मुक्त अनादी एही सोभाव अब भुल गये तेही आब दू आपड़े भुली गया छिये। अवे जागरुत करवानू छे ये ज्ञान अवे आपड़े पाछो प्राप्त करवानू छे अनि ये ज्ञान जो प्राप्त थसे ये अंतरनी आखो जो उगड़ से तो महराज उळखासे सतपुरुस उळखासे संतो उळखासे भक्तो उळखासे ना सत्संग उळखासे दिव्य मती विना क्यारे दिव्य गती मलती नथी। दिव्य गती करवी छे तो पेल्ला दिव्य मती करवी पड़शे। में किदुन बिजानी पात्रता ओडखवी छे तो आपड़ी पात्रता पेल्ला केलवी पड़शे। सर्वात नहीं याथी धाई छे बद्धी माटे अधुभूत आवाद छे संतोने निमित करी महराजे बद्धा सत्संगी भक्तोने आपेलो उपदेश आछे तो आपडे अजी महराजनी एक एक अनमोल वातों छे सनीवारे आपडे बधी वातों पूरी करीशू बद्धा भक्तों जरूर सनीवारे आ मंतवियत त्यार करीना आवे एकले आपडे आपनों कथानों प्रवाः ये वोने वो जलवाई रहे बोलो घनस्या महराजनी